नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मेष राशि वालों, ग्रहों के राजकुमार बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है। बुध जो स्किन के कारक हैं, बुद्धि के कारक हैं, संचार के कारक हैं और जीवन में सही समय पर सही डिसीजन लेने वाले, जो देने वाले होते हैं, ज्ञान के कारक, वो बुध हैं। अब बुध जब राशि परिवर्तन कर वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में आएंगे, यानी देवगुरु बृहस्पति की राशि में आएंगे, तो यहाँ पर सूर्य पहले से विराजमान है और सूर्य बुध दोनों एक साथ मिलकर बुधादित्य योग भी बनाएंगे और साथ में रहेंगे 5 जनवरी 2021 तक। तब आप मेष राशि वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम विस्तार से यही जानेंगे। देखिए मेष वालों, आपकी राशि के लिए जो बुध हैं आपके तीसरे भाव और छठे भाव के स्वामी हैं और बुध देव जब धनु राशि में आएंगे यानी नवम भाव में आएंगे, नवम भाव जो भाग्य का भाव है और यहाँ सूर्य हैं। अब इस भाव से आपकी लंबी दूरी की यात्रा, आपका गुरु, आपके जीवन में धर्म, आपका समाज में मान सम्मान के बारे में जाना जाता है। और नवम भाव में बुध आने से आपको थोड़ी बहुत समस्याएं तो आपके जीवन में आएगी, खास करके अगर आप यात्रा करते हैं तो थोड़ी परेशानी हो सकती है। तो उसके लिए आप यात्रा पर जाने के पहले तमाम कागजात भली भांति रख लें, तमाम तैयारी पहले से कर लें, ताकि ज़रूरी ऐन वक्त पे आप कुछ मुश्किलें आपको ना आ जाए। और यात्रा चूँकि यहाँ पर थोड़ा सा आपको चीज़ों का भी ध्यान रखना चाहिए। रिस्क लेने की प्रवृत्ति आप में बढ़ेगी, खास करके आप व्यापारी हैं तो यहाँ पर रिस्क लीजिएगा और आपको इसके रिजल्ट भी पॉजिटिव मिलेंगे, यानी आप मेहनत भी करेंगे, आपको फल भी मिलेगा, छोटे भाई बहनों का भी साथ मिलेगा। और सबसे अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर आपको किसी भी क्षेत्र में सफलता पाने के लिए मेहनत तो करनी होगी, लेकिन मेहनत का हमेशा परिणाम अच्छा ही होगा। हालांकि मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, राइटिंग या फिर आप वाणी वाले क्षेत्र में हैं तो आपके लिए ये समय ज़्यादा अनुकूल रहेगा। खास करके जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनको भी सफलता मिलेगी। किसी कंपटीशन की तैयारी करें, एग्जाम वगैरह दिया है तो इस समय रिजल्ट भी आपके पक्ष में आएंगे। ये बुध आपको आपके जीवन में लोकप्रियता दिलवाएंगे और माँ के साथ आपको कुछ समय बिताने का, उनके साथ यात्रा करने का मौका भी देगा। हालांकि माँ से संबंध अच्छे होंगे और माँ का साथ आपके लिए ज़्यादा अच्छा भी रहेगा। देखिए मेष वालों, यहाँ पर चूँकि सूर्य के साथ बुध हैं, अब सूर्य भाग्य भाव में है तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि बुधादित्य योग भी बन रहा है, इसलिए बहुत जगह आपकी रक्षा करेंगे। बुध तो अपना फल देगा, लेकिन साथ में सूर्य है तो आपकी रक्षा चारों दिशाओं से होगी और थोड़े बहुत उतार चढ़ाव रहेगा, लेकिन इसके फिर भी, इसके बाद भी आप मेहनत से आप चीज़ों को प्राप्त कर ही लेंगे।
आपको अपने लक्ष्य की प्राप्ति में भले ही थोड़ा समय लगे, पर आपको अमूमन मिल ही जाएगा। घर परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और धन संबंधी मामलों में किसी पर भरोसा मत कीजिएगा। चीज़ों को व्यवस्थित रखें, संभाल के रखें और ज़रूरत से ज़्यादा किसी पर भरोसा करना आपके लिए इस समय सही नहीं है। तो अपने चीज जो कोई भी काम हो, अपने विवेक का इस्तेमाल ज़रूर करें। इस समय चूँकि सूर्य भी आपके भाग्य भाव में है तो रोज़ भगवान सूर्य को प्रणाम करें, सत्ताईस बार गायत्री मंत्र पढ़ें ताकि सही समय पर सही डिसीजन ले पाएँ और बुध सूर्य एक साथ रहें तो इस योग का फल आपको मिलेगा। लेकिन आपको यहाँ जैसे हमने कहा रिस्क लेने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। अगर आपको लगे कि इस क्षेत्र में रिस्क लेने से लाभ है तो ज़रूर लीजिए, क्योंकि जब रिस्क नहीं लिया तो क्या जिया जीवन। तो इस उम्मीद के साथ कि आपके लाइफ में सब कुछ अच्छा हो, हम फिलहाल आपसे विदा लेंगे। लेकिन एक बात याद रखिए, गणेश जी के शरण में भी रहिएगा। आप नियमित रूप से गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें तो भी आपको लाभ होगा। हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।